Good afternoon. और uh, कल जो आईसीसी मीटिंग के बाद uh, इंतजार था ना कि आज शनिवार को क्या अगली uh, अगला दौर मीटिंग का होगा, उस पर आपको अपडेट दे दूं। और अपडेट के साथ साथ ये भी आपको बता सकता हूं कि चैंपियंस ट्रॉफी का जो मुद्दा था, जो विवाद था, जो कंट्रोवर्सी थी, वो जनाब सुलझने के बहुत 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 करीब आ चुकी है। इनफैक्ट कल आपने ये खबर देखी थी कि जो आईसीसी बोर्ड के मेंबर्स थे, even though they sympathised with Pakistan Cricket Board, but उन्होंने ये साफ कर दिया था कि हाइब्रिड मॉडल ही एक ऑप्शन है। और चूंकि जब पाकिस्तान ने ये बार बार कहा कि हम हाइब्रिड नहीं कर सकते, हमें मंजूर नहीं है, हमारी सरकार नहीं मंजूर करेगी, तो उनको ये कहा गया था कि अगर आप हाइब्रिड नहीं कराना चाहते हैं तो फिर हमें चैंपियंस ट्रॉफी पाकिस्तान से मूव आउट कराना पड़ेगा, जो मैंने कल भी आपको बताया था कि मुमकिन नहीं है। पाकिस्तान एक इंपॉर्टेंट स्टेक होल्डर है, रहेगा। आ, बाकी ये पॉस्चरिंग है, पाकिस्तान की भी बड़े आ, दिनों से ये पॉस्चरिंग चल रही थी। इधर से आईसीसी बोर्ड ने भी ये साफ कर दिया था उनको कल कि जनाब अगर आप हाइब्रिड नहीं लेना चाहते हैं तो ठीक है, भूल जाइए फिर चैंपियंस ट्रॉफी। अब उसमें क्या होता है कि आप चैंपियंस ट्रॉफी कह देते हैं कि जी हम बाहर लेके जा रहे हैं, पाकिस्तान कह देता हम पुल आउट कर रहे हैं। ये सारी ना बातें थी, ये होना नहीं था। कोई टीम पुल आउट नहीं करती है, कोई टीम होस्टिंग राइट्स नहीं छोड़ती है। तो कल बड़े सिंपल लफ्जों में आपको बताऊं, पाकिस्तान जब जब मीटिंग खत्म हुई तो पाकिस्तान को यह कहा पाकिस्तान को यह कहा गया कि आप सोचिए और हमारे पास वापस आइए, जिसपे पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने भी यह कहा कि हम अपनी सरकार से बात करते हैं, अपनी गवर्नमेंट से बात करते हैं और फिर हम वापस आते हैं। हालांकि उन्होंने ये जरूर कहा कि बीसीसीआई और आईसीसी कुछ गिव एंड टेक के लिए आप तैयार रहें यार, कुछ ऐसा कीजिए कि आ, हमारी भी रह जाए आपकी भी रह जाए। उनकी बातें सुनी गई, ऐसा नहीं है कि उनकी बातें नहीं सुनी गई। अब सबसे बड़ी बात यह है कि Mohsin Naqvi the chairman of Pakistan Cricket Board versus Mohsin Naqvi the interior minister of Pakistan. <clears throat> अगर आप Mohsin Naqvi Pakistan Cricket Board chairman के लिहाज से देखें, I think अगर वो हाइब्रिड मॉडल पे चैंपियंस ट्रॉफी कराते हैं और एक सक्सेसफुल चैंपियंस ट्रॉफी कराते हैं तो वो हीरो हैं। बट अब दिक्कत है जो उनकी दूसरी हैट है, वो है Mohsin Naqvi the politician, the interior minister of Pakistan. और क्योंकि आप अपने मुल्क में ये स्टैंड ले लेते हो कि नहीं हम इंडिया के सामने नहीं झुकेंगे, तो यार उस लिहाज से अब उनको वो भी सामना करना पड़ना है। ज़का अशरफ, नजम सेठी और आज मोहसिन नकवी में फर्क यही है। ज़का अशरफ अगर हाइब्रिड मॉडल के लिए मान गए थे आ, आ, तो उनकी जीत हुई थी टुवर्ड्स the end. वो तो ये कह ही सकते थे ना कि देखो हमने एशिया कप करा दिया, हमने पाकिस्तान में भी करा दिया, हमने हाइब्रिड भी करा दिया, हमने पैसे भी बना लिए। लेकिन दिक्कत यह है कि मोहसिन नकवी ना सिर्फ पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के चेयरमैन है बल्कि वो इंटीरियर मिनिस्टर भी हैं। सो आपको वो पॉलिटिकल क्लास को भी केटर करना है, और आप चूंकि बातें ऐसी कर चुके हैं और आपके मीडिया से भी बातें सोशल मीडिया से इतनी आ चुकी हैं कि सर कटा लेंगे पर सर झुकाएंगे नहीं, यार वो आपको पता था कि सर झुकाएंगे नहीं होगा, सर कटेगा नहीं। सर इसलिए नहीं कटेगा क्योंकि पाकिस्तान छोड़ेगा नहीं चैंपियंस ट्रॉफी, पाकिस्तान पुल आउट करेगा नहीं। और आईसीसी ऐसा थोड़ी है कि पाकिस्तान को कहे जाओ तुम्हारे बिना चैंपियंस ट्रॉफी खेलते। तो ये बच, बच, बच्चों वाली बात थी। खैर, अब लेटेस्ट ये है कि कल आ, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के पाले में गेंद फेंकी गई थी कि अब आप वापस आइए, अब आप बताइए कि क्या करना है। ऑब्वियसली मैं जो दूसरा कल ऑप्शन आपको बताया था कि जी पूरा का पूरा चैंपियंस ट्रॉफी पाकिस्तान से मूव आउट हो सकता है, वो नहीं हो रहा है boss, that is not happening. Champions Trophy Pakistan cricket board host करेगा, छोड़ नहीं सकता। और होगा ये कि अब वो हाइब्रिड मानेंगे। अब वो कहेंगे जी इसका नाम हाइब्रिड मत रखो, इसका नाम शाइब्रिड रख दो या टाइब्रिड रख दो, वो that's a different matter. अब पाकिस्तान को उसमें से निकालने हैं ऑप्टिक्स। मोहसिन नकवी साहब को मैंने ये भी सुना है कि उन्होंने मीटिंग में ये बोला है कल कि यार देखो आ, हमारी भी इज्जत पे आ गई है बात, तो कुछ ऐसा कीजिए कि जहां पे आई गो होम, मतलब मैं पाकिस्तान वापस जाऊं और मैं आ, ऐसा ना लगे कि हार के आया हूं। हालांकि मैंने तो आपको पहले भी कहा था कि अगर वो हाइब्रिड करा रहे हैं ना पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड, वो हारेगा नहीं, पाकिस्तान हारेगा नहीं अगर वो हाइब्रिड करा रहे हैं। भाई hybrid he is the only eventuality, is the only possibility. अगर आप दिमाग से, ये नो ब्रेनर, मतलब अगर आप दिमाग से सोच रहे हैं तो भाई आप ये कहोगे ना कि यार इंडिया ने तो आना ही नहीं था, इंडिया ने आना नहीं था और हाइब्रिड हो गया, आपको जो होस्टिंग राइट्स हैं वो आपकी रह गई, पाकिस्तान में भी मैचेस हो गए।
Champion Trophy 2025 के हवाले से आज नई न्यूज़ सामने आ गई। पाकिस्तान को आखिरकार हाइब्रिड मॉडल मानना पड़ा, इंडिया की जीत हुई, आईसीसी फिर बाजी ले गया। पाकिस्तान जो इस दफ़ा अपना मौक़िफ़ बड़ी शिद्दत से लड़ रहा था, लेकिन आखिरकार वही हुआ जो इंडिया को मंजूर था, क्योंकि इंडिया ने सारी गेम जो थी, आईसीसी ने सारी गेम इंडिया के पाले में डाल दी थी और वहाँ से आईसीसी के चेयरमैन भी जय शाह थे। तो जब आईसीसी की मीटिंग हुई तो पाकिस्तान ने अपना मौक़िफ़ रखा कि वो चैम्पियन ट्रॉफ़ी पाकिस्तान में करवाना चाहते हैं, लेकिन आईसीसी ने ये कह दिया कि या तो चैम्पियन ट्रॉफ़ी अगर पाकिस्तान में होगी तो हाइब्रिड मॉडल में होगी, वरना हम पाकिस्तान से चैम्पियन ट्रॉफ़ी इंडिया को शिफ्ट कर देंगे। पाकिस्तान के जो पूर्वज, जो pcb के नुमाइंदा मोहसिन नकवी, जो यहाँ पर पाकिस्तान की नुमाइंदगी कर रहे थे, वो चाहते थे कि अपनी आवाम के लिए कुछ तोहफ़ा लेकर जाएं, वो अपनी आवाम को कुछ देना चाहते थे, तो उन्होंने आखिरकार मजबूरी में आके हाइब्रिड मॉडल वाली बात तस्लीम कर ली। अब हम देखते हैं कि पाकिस्तान का ये जो हाइब्रिड मॉडल है, क्या ये कामयाब होता है कि नहीं, क्या पाकिस्तान इस चैम्पियन ट्रॉफ़ी को कामयाब करने में या पाकिस्तान टीम अब किस तरह से अपना किरदार अदा करती है। अब मज़ा तो तब आएगा कि पाकिस्तान इंडिया को ग्रुप स्टेजेस में बाहर करे और चैम्पियन ट्रॉफ़ी फाइनल पाकिस्तान में देखने को मिले, ताकि लाखों शायकीनों के चेहरों पे खोई हुई जो हंसी थी वो वापस आ जाए। मज़ीद आप इस तरह की वीडियोस और Vikrant Gupta की रिएक्शन देखना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। और अब आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियोज़ में, उस वक्त तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह निगहबान।
सो, अब मैं आपको बताता हूं कि हो क्या रहा है आज, क्योंकि एक टेंटेटिव वक्त था, आज ये टेंटेटिव था कि शायद मीटिंग राउंड टू हो सकती है। It may not happen, अभी तक उस चीज की कोई इंफॉर्मेशन नहीं है, because last बात कौन सी थी? लास्ट बात ये थी कि Pakistan Cricket Board had to come back. So Pakistan Cricket Board had to come back कि जी हम अपनी सरकार से बात करेंगे या जो भी करेंगे, उसके बाद <coughs> हम आएंगे आईसीसी, फिर मीटिंग होगी। अब उनको लेके आना है एक फाइनल फॉर्मूला, उनको लेके आना है यस, लेके आना है नो, और हो सकता है वो आज ना आए। आ, मुझे किसी ने बताया कि हो सकता है वो कल भी ना आए, हो सकता है कि सोमवार, मंडे इज जब फाइनल डिक्लेरेशन हो, फाइनल अनाउंसमेंट हो। सो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड अब क्या चाहता है? पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ये चाहता है कि आ, ये डॉक्यूमेंट करवा लिया जाए कि भाई जब इंडिया में आईसीसी टूर्नामेंट्स होंगी तो हम भी इंडिया नहीं जाएंगे। अब वो डॉक्यूमेंट होगा या उनकी सिर्फ वर्बल एक स्टेटमेंट आएगी, that I don't know. उसके बाद जैसे वर्ल्ड टी ट्वेंटी होना है श्रीलंका अब से तकरीबन सवा साल बाद, श्रीलंका और इंडिया, तो उनके लीग मैचेस तो श्रीलंका में हो जाएंगे। They would also say कि जैसे इस बार दुबई में इंडिया का सेमीफाइनल है और दुबई में ही एक फाइनल रखा गया है, तो वैसी ही सूरत हाल उस वक्त हो कि श्रीलंका में ही एक सेमीफाइनल हो, which is okay, और श्रीलंका में ही फाइनल हो। हालांकि मेरा यह मानना है कि I don't think आज आपको बीसीसीआई या आपको आईसीसी लिखित में दे देगा, ठीक है। दूसरा वो ये कहेंगे, वो पूछेंगे अभी भी इंडिया क्या आ सकता है जी एक मैच खेलने पाकिस्तान का? आ, इंडिया कहेगा नहीं आ सकता, वो वो जाएंगे दुबई खेलेंगे। अब पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ये भी कहेगा कि इन केस इंडिया हार जाए तो एक सेमीफाइनल और फाइनल वो हम पाकिस्तान में कराना चाहते हैं, वो लाहौर में कराना चाहते हैं। I think that will be accepted, that will be accepted because आप सेमीफाइनल एक इसलिए करा रहे थे दुबई में because India Pakistan नहीं जाता, और आपने फाइनल भी इसलिए रखा था कि इन केस इंडिया जाता है तो फाइनल भी भाई वो आ, पाकिस्तान नहीं जाएगा। हालांकि I don't know कैसे ये हो सकता है, because यार दुबई में ना लोग डिफरेंट होंगे देखने जाने वाले और पाकिस्तान में डिफरेंट होंगे, ठीक है ना। कुछ लोग हैं जो दुबई जाना चाहेंगे, वो पाकिस्तान नहीं जाना चाहेंगे या पाकिस्तान जा नहीं सकते। कुछ लोग हैं जिनको टिकट लेनी है चैंपियंस ट्रॉफी फाइनल की, वो लाहौर में बैठे हैं, कराची में बैठे हैं या इस्लामाबाद में बैठे हैं, वो लाहौर की लेना चाहेंगे, वो हो सकता है दुबई ना जाना पाए। सो ये मुझे नहीं समझ आया कि लास्ट में दो तीन दिन में ये कैसे हो जाएगा, but I think something will be worked out जहां पर शायद ये बैकअप हो जाएगा कि in case asterisk in case India नहीं है तो भाई आप फाइनल एक बैकअप जो है वो लाहौर में रखें, that can also happen. Secondly, Pakistan को ये कल एक्सप्लेन किया गया कि आपकी जो।